नमस्कार दूस्तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कोलेश्डॉल, जी हाँ, दोस्तो पहले जो जमाना था कि पचास सार साल के बाद जो है इंसान के सरी में कोलेश्डॉल बहुँ जादा हो रहा था, लेकिन इस समय दूस्तो देखा जा रहत है कि 25 से 30 साल के उन से हĩ cholesterol हो जा रहा है लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि इसके पीछे की कारण क्या है जिसको जो से cholesterol हो जाती है लेकिन दोस्तों एक बाट याद रखिएगा कि अगर आपके सरी में cholesterol होना तो जरूरी है लेकिन जरूरत से जब ज़्यादा cholesterol जब हो जाती है तो आपको क्या होता है हार्ड अटेक का प्रोग्लम आने लगती है और सारे बेमरिया आपको आने लगती है इसलिए दोस्तों इस वीडियो में हम आपको हम बताएंगे कि कौन सी उपाई करकर आप आसानी से cholesterol को ठीक कर सकते हैं बीना दावा कर ठीक है अगर आप उस उपाई को आप लोग करते रहा रहें तो आप लोग को सरी में cholesterol नहीं जामेगा ठीक है तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा आम तेक जरूर देखिएगा ताकि आप लोग समझ सके और आप लोग का कोई भी कुश्चन हो किसी भी बिमारी के सबंदी तो आप लोग कमेंट बॉक्स और इस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं हम आपको मदद जरूर करेंगे ठीक है और आप लोग ऐसे हैं वीडियो देखना चाहते हैं यानि कि जिस तरह आप डालडा देखें न उस तरह होता है ठीक है आप इसकिन पर भी आप देख रहें डालडा की तरह हैं में जमा हुआ है या जो है लीवर के दोवारा उत्पन होता है यही दोस्तों अगर ज़वरत से जब ज़्यादा जब बढ़ जाती है एनसान के hard attack के समझावना आ जाती है यहीं कि hard का भी आपको problem हो जाएगा hard का problem बढ़ जाएगा यह बहूँ ज़्यादा बढ़ जाएगा तो वही hard attack आपको हो जाती है ठीक है लUNG दोस्तों का सरीच में कहीं कहीं cholesterol के ज़ूरत है ठीक है क्या होती है यह जाना बहुत जरूरी है देखे दोस्तों कोलेश्टो होने के बहुत सार करण तो नहीं होता है नमबर वन आपको हम बता दे रहें वह कौन सा करणत है वह होता है गलत खान पान के मतलब क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा वाला चीज खाना, इसके बाद डालदा बहुत ज़्यादा खाना, तेल वाला चीज ज़्यादा आप खा रहे हैं, मार्केट का इजा पीजा चौमी जो भी चीज होता है यह सब आप बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, ड इसके वोज़से क्या होते हैं, कि Lepestyl गरबरा जाता है, ठीक है, Lepestyl गरबरा जाएगा तो सरीर से क्या होगा, कि Kolesterol भी आपको सरीर में बनने लएगा, ठीक है, ठीक है, तो दोस्तो यही है, Glut, Khand, Pan और Glut Lepestyl के कारण क्या होते हैं, कि Kolesterol दोस्तो बरने लगती हैं, इसके अगर आपको मोटापा हैं इसी के वज़से भी आपको कोलेश्टोल बर सकते हैं अगर आपको मोटापा है तो इसको कंट्रोल करके रखना है नहीं तो कोलेश्टोल को बरने में समय नहीं लेगा जितने आपके कोलेश्टोल बरेगा उतने सरीर आपका मोटाटे जाएगा तो क जो है नलिप में जो है ताय शीव उसमें चमने लगते हैं ड़्डे जिस तरह आप इस में ज़्य детEM पर देख रहे हैं और यहीं को बहुत ज्यांदा प्रे सर चगे अगर को ar 걸 अगर नर्मल जासे प्रपा को हार टो यहाँ जय्क्त को बहुत ज्यादा थाकान भंसुस अ होने लगती है यही जब ज़्यादा बढ़ाद को जाने में दिकत होता है ह क्या होता है दोस्तो की हारट इतेक हो जाती है ठीक है इसके बाद दोस्तो आप को fatty liver की समझेद को हो साथ है ठीक है अगर आपको cholesterol बहुत ज़्यादा जम जाएका तो आपको fatty liver होने के संभावना हो जाती है तो इसलिए fatty liver और प्लस से आपको heart attack के संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको fatty liver है उसके लिए वीडियो बना दी उस वीडियो को आप लोग जाकर आसानी से टिक कर सकते है fatty liver को ठीक है तो आएफ हम लोग जानते हैं कि कौन सा उपाई करकर आसानी से ठीक कर सकते है फैलेस्ट्रोल को ठीक है तो दोस्तो वह कौन सा उपाय है दोस्तो नमबर रॉन आपको उपाय बता रहे हैं अगर आप ओमेगा थी आप खा रहे हैं ओमेगा थी अगर बहुत ज़्यादा डाइट में ले रहे हैं तो समझ लेजिए कि आपको हाड का प्रोग्लम आपको नहीं बहुत बनिए हैं इसको रूज एक गोली अपसूबा असाम खा सकते है खाना खाने के बाद इसके बाद दोस्तो लहसुन, लहसुन भी बहुत अच्छा काम करती है, लहसुन जो इसमें एंटी इंफ्लामेसी गुन होता है, इसके एंटी बैक्टरिय भी गुन होता है, प्लस ब्लॉट को पतला करने के में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है, कोलेस्टोल को भी बहुत खत्म कर देता है ठीक तो दोस्तो आप चाहिएगा तो इह लहसुन का जो है दो-तीन जावा यानिकि डेली आप जैसे खाने लगिएगा और पानी पीने लगिएगा गरम पानी के साथ तो आपको कॉलिस्ट्रोल खत्म हो सकते हैं भीना दवा का ठीके तो दोस्तो यह सब आप उपाई जरूर करिएगा इसके बाद दोस्तो अगर आप चाते हैं तो पियाज की भी आप खा सकते हैं खाने में अपना पियाज कर लिजिएगा यानि डेली एक ठोप पियाज आप खाने लगिएगा अगर नहीं बना है तो यह बहुत अच्छा काम आपको करने लएगा तो चले दोस्तों हम लोग नेक्स वीडियो मिलते हैं नमस्कार जैहिन जैभार